हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है इस चैनल में। इस video में हम Lord Ripon से रिलेटेड इंपॉर्टेंट एमसी क्वेश्चन कवर करेंगे। तो इसका टाइम पीरियड 1880 टू 1884, 1880 से 1844 तक है। तो इस टाइम पीरियड में जो भी इंपॉर्टेंट इवेंट हुए, जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं, उसे हम एमसीक्यू में कवर करेंगे। और इससे पहले मैं 1880 से पहले का जो पीरियड है, तो उस पीरियड के दौरान जो भी गवर्नर जनरल और वाइसराय हैं, तो वहाँ से जो भी क्वेश्चन बन सकता है, तो मैं सेपरेट लेक्चर कवर किया हूँ उन गवर्नर जनरल और वाइसराय पे, तो आप देख सकते हैं। मैं प्ले लिस्ट का लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो इस video में हम Lord Ripon पे फोकस रखेंगे। तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, who was appointed as viceroy of India in 1880। 1880 में किसे भारत का वायसरॉय नियुक्त किया गया था? तो ऑप्शन ए राइट आंसर है Lord Ripon. Lord Ripon को नियुक्त किया गया था। तो 1880 में यूके के पीएम विलियम ग्लेडस्टोन के द्वारा Lord Ripon को भारत का वायसराय नियुक्त किया गया था और इसे भारत में मोस्ट लिबरल वायसरॉय कंसीडर किया जाता है। Lord Ripon को भारत में मोस्ट लिबरल वायसरॉय कंसीडर किया जाता है। Then इसके अलावा समटाइम्स इसे गुड वायसरॉय ऑफ इंडिया भी कंसीडर किया जाता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्टेटमेंट के रूप में क्वेश्चन बन सकते हैं। नेक्स्ट है, the first factory act in India was passed in. Bharat में पहला फैक्ट्री अधिनियम कब पारित किया गया था? तो यहाँ पे आपको बताना है भारत में पहली बार फैक्ट्री एक्ट कब पारित किया गया था। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है 1881, 1881 में भारत में पहली बार फैक्ट्री एक्ट पारित किया गया था। तो पहली बार 1875 के आसपास में एक कमेटी का गठन किया गया था। तो 1875 में एक कमेटी का गठन किया गया था। इस कमेटी के तहत सभी फैक्ट्रियों के कंडीशन को इंक्वायरी करना था। इस कमेटी के तहत सभी फैक्ट्रियों के कंडीशन को इंक्वायरी करना था। Then इसके बाद 1881 में पहली बार फैक्ट्री एक्ट पारित किया गया था। और इस एक्ट का पर्पस क्या था? तो इस एक्ट के कुछ पर्पस थे, जैसे इस एक्ट के तहत मेनली चाइल्ड लेबर के समस्याओं से डील करना था। इस एक्ट के तहत मेनली चाइल्ड लेबर के समस्याओं से डील करना था। Then next point है, ये एक्ट 7 से 12 वर्ष के बच्चों के चाइल्ड लेबर से जुड़ा था। ये एक्ट मेनली 7 से 12 वर्ष के चाइल्ड लेबर से जुड़ा था। Then next point है, इस एक्ट के तहत 7 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को नौकरी पर रखने से मना था। इस एक्ट के तहत 7 वर्ष के कम उम्र के बच्चों को नौकरी पर रखने से मना था। Then next point है, बच्चों के लिए working hours per day 9 hours limit किया गया था। तो इस एक्ट के तहत बच्चों के लिए वर्किंग आवर्स पर डे 9 घंटे लिमिट किया गया था। 9 घंटे सिर्फ काम कराया जा सकता है इस एक्ट के तहत। Then next point है, बच्चों के लिए एक महीने में फोर हॉलीडेज का प्रावधान किया गया था। तो इस एक्ट के तहत बच्चों के लिए फोर हॉलीडेज चार दिन छुट्टियों का प्रावधान किया गया था। देन इसके अलावा कुछ और एक्स्ट्रा फैक्ट बात कर ले तो ये एक्ट ऐसे कारखानों पर लागू था जहां सौ से ज़्यादा मजदूर काम करते थे। तो ये एक्ट ऐसे कारखानों पर लागू था जहां पे हंड्रेड सौ से ज़्यादा मजदूर काम करते थे। तो ये कुछ फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट के पर्पस थे। वो पहली बार अठारह सौ इक्यासी में पारित किया गया था। नेक्स्ट है whose credit with the enactment of the first Factories Act 1881 which had provisions for regulating child employment. प्रथम फैक्ट्री अधिनियम अठारह सौ इक्यासी को लागू करने का श्रेय किसे दिया जाता है जिसमें चाइल्ड एम्प्लॉयमेंट को रेगुलेट करने के प्रावधान थे? तो ऑप्शन ए राइट आंसर है Lord Ripon. तो रिपन के समय में फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट पारित किया गया था, तो क्रेडिट इसे दिया जाता है जिसमें चाइल्ड एम्प्लॉयमेंट को रेगुलेट करने का प्रावधान था। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। एंड फ्रेंड्स यहाँ पे मैं नेक्स्ट क्वेश्चन कवर करने से पहले बताना चाहता हूँ कि मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पे ई बुक बनाया हूँ जिसमें आपको लगभग अठारह सौ प्लस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो इसमें आपको लगभग इक्कीस टॉपिक देखने को मिलेगा। इस इस ई बुक में इक्कीस टॉपिक कवर किया हूँ, तो इन इक्कीस से आपको अठारह सौ प्लस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। देन इसके अलावा इस ई बुक का मैं रिव्यू भी कर चुका हूँ इस चैनल पे, तो आप देख सकते हैं किस प्रकार मैं डिजाइन किया हूँ। तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दूँगा, तो इंटरेस्टेड होंगे तो आप इस बुक को परचेस कर सकते हैं। नेक्स्ट है which of the following statements is true about the first Indian Factory Act passed in 1881। अठारह सौ इक्यासी में प्रथम भारतीय कारखाना अधिनियम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पे आपको बताना है फर्स्ट इंडियन फैक्ट्री एक्ट के बारे में ऑप्शन में से कौन सा स्टेटमेंट सत्य है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है बोथ फर्स्ट एंड सेकेंड, ये दोनों स्टेटमेंट सत्य हैं। तो ये एक्ट मुख्य रूप से चाइल्ड लेबर के प्रॉब्लम से संबंधित था, तो सत्य है। द नेक्स्ट है इस एक्ट में प्रावधान किया गया था कि सात से बारह वर्ष के बच्चे प्रतिदिन नौ घंटे से ज़्यादा काम नहीं करेंगे, तो ये भी स्टेटमेंट सत्य है। ये दोनों statement Indian first Indian Factory Act में मेंशन थे। नेक्स्ट है the restoration of Mysore to its old ruling family was a unique thing in the history of British India, who do it. तो यहाँ पे आपको बताना है ब्रिटिश इंडिया के इतिहास में मैसूर को उसके पुराने शासक परिवार को वापस सौंपा जाना एक यूनिक घटना थी, तो ये किसके द्वारा किया गया था? तो ऑप्शन बी राइट आंसर है Lord Ripon. तो ये Lord Ripon के द्वारा किया गया था, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है the restoration of the Raja of Mysore was done by Lord Ripon in which year. Lord Ripon द्वारा मैसूर के राजा की पुनर्स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो यहाँ पे आपको बताना है मैसूर की पुनर्स्थापना रिपन के समय में किस वर्ष की गई थी। तो ऑप्शन ए राइट आंसर 1881, अठारह इक्यासी में की गई थी। तो पहले वडियार डायनेस्टी का शासन था, तो रिपन के समय में फिर से वडियार डायनेस्टी को शासन दे दिया गया था अठारह सौ इक्यासी में। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है, when was the first complete census conducted in India? Bharat में प्रथम पूर्ण जनगणना कब की गई थी? तो यहाँ पे आपको बताना भारत में पहली बार कंप्लीट जनगणना कब कंडक्ट की गई थी। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है 1881, अठारह सौ इक्यासी में भारत में पहली बार कंप्लीट जनगणना की गई थी। तो इससे पहले अठारह सौ बहत्तर में जनगणना हुआ था, बट कंप्लीट जनगणना अठारह सौ इक्यासी में रिपन के समय में होता है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, regular census in India are held every ten years, in which year was the first regular census held in India? Bharat में रेगुलर जनगणना हर दस साल में होती है, तो भारत में पहली बार रेगुलर जनगणना किस वर्ष हुई थी? तो ऑप्शन सी राइट आंसर है 1881, अठारह सौ इक्यासी में भारत में पहली बार रेगुलर जनगणना कंडक्ट की गई थी। तो लॉर्ड मेयो के समय में अठारह सौ बहत्तर में भारत में पहली बार जनगणना कंडक्ट की गई थी, बट ये नॉन साइंटिफिक मैनर से की गई थी। मेयो के समय में नॉन साइंटिफिक मैनर से की गई थी। अठारह सौ इक्यासी में रिपन के समय में फिर से कंडक्ट की जाती है, जो साइंटिफिकली की जाती है। तो ये पहली बार रेगुलर जनगणना साइंटिफिकली अठारह सौ इक्यासी में रिपन के समय में की गई थी। इसके बाद एवरी टेन ईयर्स में की जाने लगी और 2011 तक भारत में पंद्रह बार जनगणना हो चुकी है। 2011 तक पंद्रह बार कंडक्ट की जा चुकी है। तो ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट है, in which year Lord Ripon passed a famous resolution which was marked in the development of local self government in India? किस वर्ष Lord Ripon ने एक फेमस प्रस्ताव पारित किया जो भारत में लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के विकास में प्रतीक था? तो ऑप्शन ए राइट आंसर है 1882, अठारह सौ बयासी में Lord Ripon के द्वारा एक फेमस प्रस्ताव पारित किया गया जो भारत में लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के विकास में प्रतीक था। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है, who among the following is known as the father of local self government? निम्नलिखित में से किसे लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के जनक के रूप में जाना जाता है? तो ऑप्शन डी राइट आंसर है रिपन। रिपन को लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के जनक के रूप में जाना जाता है। तो option D right answer. Next है, whose resolution has been held as the Magna Carta of local self government? किसके संकल्प को स्थानीय स्वशासन का मैग्ना कार्टा कहा गया? तो यहाँ पे आपको बताना है किसके रेजोल्यूशन को लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का मैग्ना कार्टा कहा गया। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है Lord Ripon. Lord Ripon के अठारह सौ बयासी के रेजोल्यूशन को मैग्ना कार्टा कहा गया। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है।
नेक्स्ट है Lord Ripon appointed Hunter Commission for. Lord Ripon ने हंटर कमीशन की नियुक्ति किसके लिए की थी? तो ऑप्शन सी राइट आंसर है educational reforms in India. Bharat में एजुकेशनल रिफॉर्म्स के लिए हंटर कमीशन की नियुक्ति की गई थी। और एक हंटर कमीशन की नियुक्ति उन्नीस सौ उन्नीस में जालियांवाला बाग मैसकेयर के इंक्वायरी के लिए भी की गई थी। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन्नीस सौ उन्नीस में जालियांवाला बाग मैसकेयर के इंक्वायरी के लिए की गई थी और रिपन के समय में एजुकेशनल रिफॉर्म्स के लिए की गई थी। नेक्स्ट है in which year was the Hunter Commission appointed by Lord Ripon for educational reforms. Ripon के समय में एजुकेशनल रिफॉर्म के लिए हंटर कमीशन की नियुक्ति कब की गई थी? तो ऑप्शन बी राइट आंसर है एटीन एटी टू, अठारह सौ बयासी में रिपन के समय में हंटर कमीशन की नियुक्ति की गई थी। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है एटीन एटी टू। नेक्स्ट है the first education commission in India was. Bharat में पहला शिक्षा आयोग था। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट एजुकेशन कमीशन बताना है, भारत में पहला एजुकेशन कमीशन कौन सा था? तो ऑप्शन डी राइट आंसर है हंटर कमीशन। हंटर कमीशन ये फर्स्ट एजुकेशन कमीशन था। तो हंटर कमीशन का गठन अठारह सौ बयासी में किया गया था और इस कमीशन का अध्यक्ष sir William Hunter, Hunter education commission का अध्यक्ष सर विलियम हंटर था, जो एक वायसराय एग्जीक्यूटिव काउंसिल का मेंबर था। तो इसकी अध्यक्षता में हंटर कमीशन की गठन की गई थी। नेक्स्ट है the priority for the development of primary education in 1882-1883 was recommended by. अठारह सौ बयासी से तिरासी में प्राइमरी एजुकेशन के विकास को प्रायोरिटी देने के लिए सिफारिश किसने की थी? तो ऑप्शन सी राइट आंसर है हंटर कमीशन। हंटर कमीशन ने सिफारिश की थी, तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है with reference to the Hunter Education Commission which one of the following statements is incorrect. Hunter Education Commission के रेफरेंस में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पे आपको बताना है हंटर एजुकेशन कमीशन के रेफरेंस में ऑप्शन में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है। तो ऑप्शन बी ये गलत है, क्योंकि अठारह सौ चौवन के वुड्स डिस्पैच को इंग्लिश एजुकेशन का मैग्ना कार्टा कहा जाता है भारत में। तो ये स्टेटमेंट हंटर एजुकेशन कमीशन के रेफरेंस में गलत है। देन ऑप्शन में और भी स्टेटमेंट है तो हम इन्हें डिस्कस कर लेते हैं। Lord Ripon के द्वारा अपॉइंट किया गया था हंटर एजुकेशन कमीशन को, तो ये स्टेटमेंट सत्य है। देन नेक्स्ट है प्राइमरी एजुकेशन वर्नाक्यूलर मीडियम में होना चाहिए, तो ये रिकमेंड किया गया था, तो ये स्टेटमेंट सत्य है। देन नेक्स्ट है सेकेंडरी लेवल पर लिटरेरी एंड वोकेशनल एजुकेशन होना चाहिए, तो ये भी रिकमेंड किया गया था हंटर एजुकेशन कमीशन के द्वारा, तो ये भी स्टेटमेंट सत्य है, बट ये रॉन्ग है।
नेक्स्ट है, with reference to Hunter Education Commission consider the following statements. Hunter Education Commission के रेफरेंस में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और यहाँ पे बताएं कि ऊपर में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो option A right answer first and second only. तो इस कमीशन ने फीमेल एजुकेशन के अपर्याप्त सुविधाओं की ओर ध्यान आकर्षित किया। द नेक्स्ट है, इस कमीशन के द्वारा सिफारिश की गई कि सेकेंडरी एजुकेशन पर दो डिवीजन होने चाहिए, लिटरेरी एंड वोकेशनल। तो इस कमीशन के द्वारा सिफारिश की गई कि सेकेंडरी एजुकेशन पर दो डिवीजन होने चाहिए, लिटरेरी एंड वोकेशनल। तो option A right answer first and second only. Next है, which commission under the British rule prepared the famine code. British rule के अंतर्गत किस कमीशन ने अकाल संहिता तैयार की थी? तो यहाँ पे आपको बताना किस कमीशन के द्वारा फेमाइन कोड तैयार की गई थी। तो option C right answer है स्ट्रेची कमीशन। स्ट्रेची कमीशन के द्वारा फेमाइन कोड तैयार की गई थी। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। Next, when did the British India promulgate the famine code to prevent famines and help famine victims? British India ने अकाल को रोकने और अकाल पीड़ितों की सहायता के लिए अकाल संहिता कब लागू की? तो ऑप्शन बी राइट आंसर 1883, 1883 में लागू की गई थी। और जिस कमीशन ने इसे तैयार की थी उस कमीशन का फॉर्मेशन 1878 में की गई थी। स्ट्रेची कमीशन का फॉर्मेशन 1878 में की गई थी। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, 1878 के आसपास में लॉर्ड लिटन के समय में की गई थी। तो इससे पहले मैं लिटन पे कवर कर चुका हूँ, तो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है, the Ilbert Bill was passed during the term of Lord Ripon to bring Indian and European magistracy on equal footing in. कब भारतीय और यूरोपीय मजिस्ट्रेट को समान स्तर पर लाने के लिए Lord Ripon के कार्यकाल के दौरान इल्बर्ट बिल पारित किया गया था? तो ऑप्शन बी राइट आंसर 1883, 1883 में पारित किया गया था इल्बर्ट बिल। तो इस बिल का पर्पस था यूरोपीय लोगों पर मुकदमा चलाने के लिए भारतीय और यूरोपीय न्यायाधीशों के बीच भेदभाव को दूर करना था। बट ये बिल कंट्रोवर्सी में आ गया था क्योंकि यूरोपियन लोग नहीं चाहते थे भारतीय जज भी उन पर सुनवाई कर सके, तो इसलिए ये बिल कंट्रोवर्सी में आ गया और फिर बाद में यह पारित नहीं हो पाया था। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है 1883 में पारित करने का प्रयास किया गया था इल्बर्ट बिल को। Next, consider the following statement the Ilbert Bill controversy. Ilbert Bill controversy के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और यहाँ पे बताएं कि ऊपर में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो option C right answer both first and second, ऊपर में ये दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी रिपन के समय में शुरू हुआ था। देन नेक्स्ट है, इस बिल का पर्पस था यूरोपियंस पर मुकदमा चलाने के लिए इंडियन और यूरोपियन जजों के बीच डिस्क्रिमिनेशन को दूर करना। तो ये दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं, तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। Next, which one of the following statement about the Ilbert Bill is correct. Ilbert Bill के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे आपको बताना है इल्बर्ट बिल के बारे में ऑप्शन में से कौन सा एक स्टेटमेंट करेक्ट है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है, ये स्टेटमेंट इल्बर्ट बिल के बारे में करेक्ट है, तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, the Vernacular Press Act of 1878 was repealed during the tenure of Viceroy. 1878 का वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट किस वायसराय के कार्यकाल के दौरान निरस्त कर दिया गया था? तो option B right answer Ripon. Ripon के समय में वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट को रिपील किया गया था। तो इसे इम्प्लीमेंट तो लिटन के समय में किया गया था 1878 में, लॉर्ड लिटन के समय में, और इसे रिपील रिपन के समय में किया जाता है 1882 में। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। Next, who said Lord Ripon the saviour of India and his rule the beginning of a golden age in India. किसने Lord Ripon को भारत का उद्धारक कहा और उसके शासनकाल को भारत में गोल्डन एज का आरंभ कहा था? तो ऑप्शन डी राइट आंसर है फ्लोरेंस नाइटिंगेल। फ्लोरेंस नाइटिंगेल के द्वारा ये कहा गया था। तो ये कौन थी? ये एक इंग्लिश सोशल रिफॉर्मर थी और इन्हें मॉडर्न नर्सिंग मूवमेंट का जन्मदाता माना जाता है। इन्हें मॉडर्न नर्सिंग मूवमेंट का जन्मदाता माना जाता है। और देन इसके अलावा इन्हें the lady with the lamp भी कहा जाता है। और इनके बर्थडे को इंटरनेशनल नर्सेस डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। तो इनके बर्थ बर्थडे को इंटरनेशनल नर्सेस डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है ट्वेल्थ मई, बारह मई को। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ये ऐसा इनका मानना था, फ्लोरेंस नाइटिंगेल का ये ऐसा मानना था Lord Ripon के बारे में, सिर्फ ये इन्हीं के द्वारा ऐसा कंसीडर किया गया है। नेक्स्ट है, which one of the following is associated with the tenure of Lord Ripon. निम्नलिखित में से कौन सा Lord Ripon के कार्यकाल से संबंधित है? तो ऑप्शन डी राइट आंसर है all of the above. Punjab University का formation, Ilbert Bill controversy and local self government का इंट्रोडक्शन, तो ये तीनों Lord Ripon के टेन्योर से संबंधित है। तो option D right answer all of the above. तो पंजाब यूनिवर्सिटी का फॉर्मेशन भी इसी के टेन्योर में किया गया था। Next, which of the following was not the contribution of Lord Ripon. निम्नलिखित में से कौन सा Lord Ripon का योगदान नहीं था? तो ऑप्शन ए राइट आंसर है द इंडियन काउंसिल एक्ट 1892। तो ये इसके समय में पारित नहीं हुआ था, तो ये इसके टेन्योर से संबंधित नहीं है। देन ऑप्शन में और भी स्टेटमेंट है तो उसे हम डिस्कस कर लेते हैं। फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन, तो ये इसके समय में कंटिन्यू रहा था, क्योंकि जान ही रहोगे ये मेयो के समय में पारित हुआ था, ये मेयो के समय में पारित हुआ था, तो ये इसके समय में भी कंटिन्यू रहा।
First act first factory act पारित किया गया था लेबर कंडीशन को इम्प्रूव करने के लिए, तो ये भी स्टेटमेंट सत्य है, इसी के टेन्योर से रिलेटेड है। देन नेक्स्ट है एजुकेशन कमीशन का गठन किया गया था सर विलियम हंटर के चेयरमैनशिप के अंडर में, तो ये भी स्टेटमेंट सत्य है, इसी के टेन्योर से संबंधित है, बट ये रॉन्ग है, तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है which among the following events took place during the viceroyship of Lord Ripon. निम्नलिखित में से कौन सी घटना Lord Ripon के वायसराय काल में घटित हुई? तो यहाँ पे आपको बताना है रिपन के समय में कौन सी कौन सी घटना घटी। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है ऑल ऑफ द एबव। इसके समय में ऑप्शन से सारे इवेंट हुए थे। फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट पारित हुआ, सही है। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को रिपील किया गया था इसके समय में, सही है। सिविल सर्विस में एज लिमिट को इंक्रीज किया गया था, तो इससे पहले लिटन का, रिपन से पहले लिटन वायसराय था, तो उसने सिविल सर्विस में एज लिमिट को कम कर दिया था, तो ये इंक्रीज करता है फिर से, तो ये भी स्टेटमेंट सत्य है। द नेक्स्ट है एजुकेशनल रिफॉर्म्स के लिए हंटर कमीशन का गठन, तो ये भी स्टेटमेंट सत्य है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है ऑल ऑफ द एबव. तो इस वीडियो में हम Lord Ripon से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करने की कोशिश की है। तो उम्मीद है ये वीडियो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहा होगा। यदि इंपॉर्टेंट रहा है तो आप अपना फीडबैक दे सकते हैं, इस वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर कर सकते हैं और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं फॉर मोर वीडियोज। तो फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you for watching this video. Thank you.